नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ ऋषभ चौहान। राजनेता बनना एक ऐसा नशा है जो इंसान को किसी भी हद तक गिरा देता है। सत्ता की पावर पाने का लालच इंसान को दल बदलू भी बना देता है और दुश्मन भी दोस्त बनता नजर आता है। और कुछ ऐसा ही नजर आ रहा है अब बिहार में। दरअसल बिहार के फेमस यूट्यूबर, अपने आप को सन ऑफ बिहार कहने वाले manish kashyap इन दिनों काफी ज्यादा चर्चा में है, क्योंकि जनाब अब राजनीति में एंट्री करने का मूड बना चुके हैं। manish kashyap ने ऐलान किया है कि वो आगामी लोकसभा चुनाव पर हर कीमत पर लड़ेंगे, फिर चाहे कोई भी मौका दे। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि वो किस पार्टी से या फिर किस गठबंधन के साथ चुनावी मैदान में उतरेंगे, यह अभी तक साफ नहीं किया है। लेकिन ये जरूर बताया है कि अगर राम जी चुनाव लड़वाएंगे तो जरूर लड़ेंगे और अब उन्हें चुनाव लड़ने से कोई रोक नहीं सकता। लेकिन यहां पर हैरानी की बात यह है कि कुछ समय पहले manish kashyap जिस तेजस्वी यादव को जेल से छूटने के बाद सार्वजनिक रूप से आलोचना करने से नहीं थकते थे, अब बिहार के विकास की दुहाई देकर manish kashyap तेजस्वी यादव को भी गले लगाने के लिए तैयार हैं। तभी मैंने वीडियो के शुरुआत में कहा था कि राजनेता बनने का नशा इंसान को किसी भी हद तक गिरा देता है और ये बात अब manish kashyap पर बिल्कुल सटीक बैठती है। दरअसल तमिलनाडु वीडियो मामले को लेकर विवादों में आए youtuber manish kashyap का कहना है कि बिहार के लोगों को अंदर और बाहर के लोगों ने जमकर ठगा है और नेताओं ने बिहार को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। manish kashyap का दावा है कि अब बिहार की कहानी काले अक्षरों में प्रिंट होकर नहीं आने वाली है। उनका दावा यह भी है कि अब केवल बिहार में खुशहाली की कहानी सामने आएगी। manish kashyap ने दावा किया है वह लोकसभा चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे भी। manish kashyap यही नहीं रुके, उनका कहना यह भी है कि चुनाव के लिए तैयारी करने की भी जरूरत नहीं है। वह बिहार के लोगों को सभी समस्याओं से पहले से अवगत हैं। उनका मानना है कि चुनाव लड़ने के लिए तैयारी की जरूरत उन्हें करनी पड़ती है जिसके पास कोई जानकारी नहीं होती, लेकिन वह बिहार के बेटे हैं और उन्हें केवल आशीर्वाद की जरूरत है। हालांकि यह पहला मौका नहीं है जब manish kashyap चुनाव लड़ेंगे, इससे पहले भी विधानसभा चुनाव में वह अपनी किस्मत आजमा चुके हैं। manish kashyap बतौर निर्दलीय प्रत्याशी विधानसभा चुनाव में अपनी भागीदारी निभाई थी। यह बात अलग है कि जनता ने तब उन्हें नकार दिया था, लेकिन जेल से आने के बाद मिल रहे लोगों के समर्थन को अब manish kashyap राजनीतिक फायदे के रूप में भुनाने के लिए तैयार हैं। उन्हें लगता है कि अगर लोगों का यह प्यार और समर्थन उनके राजनीतिक महत्वाकांक्षा पर मोहर लगा देता है तो वह संसद में बिहार की आवाज बन सकेंगे। लेकिन अब देखने वाली बात यह होगी कि manish kashyap को कौन सी पार्टी बिहार से टिकट देती है और manish kashyap अपनी कथनी और करनी पर कितना सही बैठते हैं। लेकिन अगर manish kashyap इस बार बिहार से लोकसभा चुनाव लड़ते हैं और Bihar से जीत भी जाते हैं तो आपको क्या लगता है कि वो Bihar को किस मुकाम पर ले जा सकते हैं या फिर Bihar के अंदर कितना विकास करा सकता है? एक बार हमें कमेंट करके manish kashyap के बारे में राय जरूर देना। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए Aaryaa News को भी फॉलो कर लेना। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में। जय हिंद।